नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज हम आपके लिए जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट का एक और टेस्ट पेपर लेके आए हैं। इसमें हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं नेक्स्ट पार्ट, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। एंड प्रीवियस वीडियो में हमने देख लिया था कि किस तरह से जो हमारा सेकंड पार्ट यानी जो हिस्ट्री थी उसको हमने कवर किया था। तो आज जो है हम आपके साथ स्टडी करने जा रहे हैं नेक्स्ट पार्ट, जो है हमारे पास इसका input and output devices. Okay, तो यहाँ पे हमारे पास section number, okay chapter number three है ये। आ, थोड़ा सा यहाँ पे ओके, तो ये चैप्टर नंबर थ्री है हमारे पास। टू चैप्टर हम स्टडी कर चुके हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जहाँ से आप इन pdf फाइल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो टू pdf फाइल्स का लिंक भी आपको साथ में मिल जाएगा, क्योंकि एक ही पेज के ऊपर जो है सारे के सारे pdf फाइल्स के लिंक आपको प्रोवाइड करवाए गए हैं। ओके, तो थोड़ा सा यहाँ पे सो ओके आ, मैं स्ट्रीम चेक कर रहा था सही से वर्क कर रही है कि नहीं। ओके, स्ट्रीम सही से चल रही है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। एंड गाइस, कुछ क्वेश्चन काफ़ी इजी होते हैं, तो आपको ऐसा भी लग सकता है कि काफ़ी इजी हैं। बेसिकली ये क्वेश्चन आपके जो रिवीजन है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाले हैं। थोड़ा सा यहाँ पे एरर आ रहा है आ, क्योंकि यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे पेन वर्क क्यों नहीं कर रहा ये। ओके, तो चलिए वीडियो को अब शुरू करते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे टेक्निकल इशू था। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the two type of output device are. तो ये तो काफ़ी बेसिक सा क्वेश्चन है। आउटपुट डिवाइसेस बचपन से कंप्यूटर पढ़ते आ रहे हैं। तो यहाँ पे टू आउटपुट डिवाइसेस कौन-कौन सी है हमारे पास? First is monitor, second is printer. And next हमारे पास mouse technique use for access in properties of any object is. तो कौन सी टेक्निक जो है उसमें हम यूज करते हैं? उसमें हम यूज करते हैं राइट क्लिकिंग। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास dot matrix is a type of. तो आपको पता है डॉट मैट्रिक्स क्या है, आपके पास एक प्रिंटर है। टैब इज यूज्ड, जो टैब की है वो किसके लिए हम यूज करते हैं? तो टैब की हम यूज करते हैं टू इंडेंट अ graphs. Okay, so B जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास to go, uh, to the beginning of a text line, uh, press, तो ये शॉर्टकट कीज हैं आपके पास, तो यहाँ पे home is the right answer. Uh, the most common input devices, तो मोस्ट कॉमन इनपुट डिवाइस कौन सी है आपके पास, वो है आपके पास keyboard and mouse. To see all information which device output uses, तो कौन सी डिवाइस जो है आपके पास यूज करते हैं, तो हम यहाँ पे यूज करते हैं monitor. Type of mouse is, तो जो माउस है आपके पास वो किस टाइप का है आपके पास, तो जो माउस है हमारे पास वो optical and mechanical two type के हैं। नेक्स्ट है हमारे पास the number of functional key, तो कितनी फंक्शनल की जो है वो प्रेजेंट होती है हमारे पास, अ, 12 फंक्शन की जो है वो प्रेजेंट है। Printing head and paper is touched in, तो वो किसमें टच होंगे आपके पास, तो वो आपके पास टच होते हैं इम्पैक्ट प्रिंटर में। By which printer a character print, uh, in only one stroke, तो वन स्ट्रोक यूज होते हैं आपके पास डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में। Which of the following is not an output device, तो ये तो सॉरी इनपुट डिवाइस, तो ये तो बेसिक से क्वेश्चन है आपके पास। आपको पता है कीबोर्ड बेसिकली इनपुट डिवाइस है आपके पास, मॉनिटर आपके पास आउटपुट डिवाइस है। ओके, तो this is the right answer. What is function of a keyboard in computer, तो कीबोर्ड से हम क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन इनपुट करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following produce high quality output, तो हाई क्वालिटी आउटपुट जो है कहाँ से हमें मिलती है, वो मिलती है प्लॉटर से। 15 है हमारे पास the work done by a computer operator is display in which part of computer, तो वो कौन से पार्ट में जो है कंप्यूटर के आउटपुट होता है, वो होता है आपके पास वीडियो में। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is a medium of output, तो कौन सा जो है आपके पास आउटपुट का मीडियम है, वो है हमारे पास printer. Which of the following is use to input in computer in digital form, तो डिजिटल फॉर्म में हम किसे यूज करते हैं, तो डिजिटल फॉर्म में हम यूज करते हैं स्कैनर को। नेक्स्ट है हमारे पास 18, when was the computer mouse invented by Douglas Engelbart in Stanford Research Laboratory, तो कब हुआ था आपके पास जो, अ, माउस है वो इन्वेंट कब हुआ था, वो हमारे पास, तो यहाँ पे कोई भी इसका राइट आंसर नहीं है। अ, how many type of printer are there, तो कितने टाइप के प्रिंटर हमारे पास होते हैं, बेसिकली 2 टाइप के जो है हमारे पास प्रिंटर यहाँ पे अवेलेबल हैं। नेक्स्ट है हमारे पास a character printer prints dash dash character per second. तो वो कितने आपके पास करता है? तो वो तकरीबन टू हंड्रेड से four hundred character. A line printer print line per minute, तो लाइन प्रिंटर कितने लाइंस को प्रिंट कर देता है? तो आपके पास two hundred to four hundred. And a scanner look like a dash dash machine, तो स्कैनर किसकी तरह दिखता है आपके पास? एक फोटोकॉपियर की तरह। How many arrow key are there in a computer, तो कंप्यूटर में कितनी एरो की जो है आपके पास प्रेजेंट होती है? तो आपके पास कितनी साइक्लोस्टाइल, ओके, तो साइक्लोस्टाइल जो मैं आप जो है आपके पास ये प्रेजेंट होती है। और सॉरी थोड़ा सा <laughs> मिस्टेक हो गई, नॉट साइक्लोस्टाइल, आपके पास फोर की प्रेजेंट होती है। ओके, एरो की यानी जो आपके पास ये वाली कीज होती है, तो आपको पता है फोर कीज होती है। In many current available keyboard how many time number key are repeated, तो कोई जो आपके पास कीबोर्ड आते हैं आजकल उसमें जो नंबर की है वो कितनी बार जो है रिपीट होती है? तो आपको पता है एक तो आपके पास जो ऊपर वाले होते हैं यानी अल्फ़ाबेट के ऊपर होती है, दूसरी आपके पास साइड में होती है। The slate shape object below mouse is called, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो आपको पता है उसे बेसिकली माउस पैड के नाम से जानते हैं। सो 25 का B is the right answer. Which of the following is an output device, तो ये तो बेसिक क्वेश्चन है, इसलिए मैंने मैं आपके लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगा रहा हूँ। ओके, यहाँ पे जो ए एंड बी है वो आपके पास यहाँ पे राइट आंसर है। What can be the form of data, तो डाटा किस चीज़ की फॉर्म है? बेसिकली आपके पास इंफॉर्मेशन की फॉर्म होती है, तो राइटिंग एंड अनराइटिंग। नेक्स्ट है हमारे पास link between computer and human is possible by, तो लिंक जो है किसके द्वारा पॉसिबल होता है आपके पास? तो ये है आपके पास इनपुट एंड आउटपुट के द्वारा। Which of the following is not a type of input and output, तो कौन सा है हमारे पास जो इनपुट एंड आउटपुट का टाइप नहीं है? वो है हमारे पास लाइट। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following works as mouse, तो माउस क्या वर्क करता है आपके पास? तो वो आपके पास ट्रैक बॉल। जर्नल या generally which button of mouse is use for okay, तो ओके के लिए कौन सा बटन हम यूज़ करते हैं? तो ये भी काफ़ी बेसिक से क्वेश्चन है हमारे पास, लेफ्ट बटन। नेक्स्ट है हमारे पास dash dash is fast speed printer, तो सबसे फास्ट प्रिंटर कौन है हमारे पास? Laser printer. LCD stand for, basic सी डेफिनेशन है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। नेक्स्ट है हमारे पास the general method for to input the text and numerical data in computer is by, तो उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम कहते हैं आपके पास कीबोर्ड। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास output device make it possible to, तो आउटपुट डिवाइस में हम देख सकते हैं किसी चीज़ को, यह हमारे पास प्रिंट आउट आ सकता है, view and print data. Hard copy of a document is, तो हार्ड कॉपी क्या होती है डॉक्यूमेंट की, printed on a printer. Okay, which of the following group have only input device, तो कौन से ग्रुप में जो आपके पास सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ इनपुट डिवाइस जो है वो प्रेजेंट है, तो वो है आपके पास। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास which of the following group, uh, have only output device, तो ऊपर इनपुट था, यहाँ पे आपके पास आउटपुट है, तो अगेन इसका आपके पास डी जो है राइट आंसर होगा। Uh, any data and instruction enter in, uh, the memory of a computer is, तो कोई भी इंस्ट्रक्शन हम डालते हैं उसे बेसिकली इनपुट की या इनपुट के माध्यम से हम उसके अंदर डालते हैं एंड जब वो अंदर जाती है तो उसे हम डाटा कहते हैं, और जो डाटा है वो बेसिकली हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है। ओके, सो यहाँ पे होगा input. To mark the number या pad act as a directional arrow be press, तो हमें कौन सा बटन प्रेस करना है, हमें प्रेस करना पड़ेगा शिफ्ट। नेक्स्ट है हमारे पास which key is used in combination with another key to perform a specific lock. Okay, तो थोड़ा सा यहाँ पे ब्लर हो गया आपके पास, बट जो पीडीएफ आपको आएगी वो क्लियर होगी, तो वहाँ पे आपको ये एकदम एक्यूरेटली विजिबल हो जाएगा। तो control, control shift alt R call, जो कंट्रोल है, शिफ्ट है, अल्ट है, वो किस टाइप की कीज़ है हमारे पास, वो मॉडिफायर है आपके पास। And the pattern of printed line on a most product are, तो जो प्रिंटेड लाइंस होती हैं उसमें बेसिकली कौन सा पैटर्न जो है वो अप्लाई किया जाता है, तो bar codes. What type of device is a computer printer, तो बेसिकली आपके पास आउटपुट डिवाइस है, क्योंकि आपके पास इससे जो है आउटपुट आती है। B is the right answer. Scanner scans, तो ये किस चीज़ को स्कैन करते हैं आपके पास, तो स्कैनर जो है बेसिकली आपके पास जो टेक्स्ट होते हैं एंड जो पिक्चर्स होती है उनको स्कैन करता है। What would you do to highlight a word? Uh, you pos-, uh, position the cursor next to the line and then, तो आपको पता है हम, uh, प्रेस करके रखते हैं, या तो हम उसको मूव कर लेंगे या तो हम उसको कंट्रोल के साथ एरो की के साथ भी उसको मूव कर सकते हैं। So drag mouse, uh, while holding button down and और dash dash can make it easy to play a game. तो गेम बेसिकली जॉयस्टिक के साथ खेलते हैं हम, अ, कीबोर्ड के साथ भी खेल सकते हैं, बट वो इतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होता है।
In M I C R C stand for, तो एम आई सी आर में सी क्या स्टैंड करते हैं आपके पास? Character. Soft copy is an intangible output, so then what is a hard copy? तो अगर आपके पास जो सॉफ्ट कॉपी है वो इंटेंजिबल आउटपुट है, तो जो आपके पास हार्ड कॉपी है वो बेसिकली क्या है आपके पास? वो प्रिंटेड आउटपुट है आपके पास। नेक्स्ट है हमारे पास a printer is this kind of device. तो प्रिंटर किस काइंड ऑफ डिवाइस में आता है आपके पास? आउटपुट में। The most common method of entering text and numerical data into computer system is through the use of, तो हम इसमें बेसिकली यूज करते हैं कीबोर्ड। नेक्स्ट हमारे पास एक keyboard is this kind of device, तो कीबोर्ड आपके पास इनपुट डिवाइस है। Which part of computer display the work done, तो वर्क डन स्पेशली मॉनिटर के या मॉनिटर के ऊपर आपके पास आता है जितना भी हमने काम जो है वो किया होता है। नेक्स्ट हमारे पास a code consisting of bar और लाइंस ऑफ बेरिंग विड्थ और line that are computer readable are known as, तो बार कोड्स जैसे हम जिनको जानते हैं स्पेशली कोडिंग होती है तो बेसिकली आपके पास उसे हम बार कोड ही कहते हैं। Whenever we have to give space between the two words while typing on a PC, we have to press a key. तो कौन सी की हम प्रेस करेंगे जब स्पेस देंगे? तो space bar. Uh, the dash dash key and the dash dash key can be used in a combination with other key to perform shortcut and special task. तो स्पेशल टास्क के लिए हम कौन सी कीज को यूज करते हैं? स्पेशली कंट्रोल को हम यूज करेंगे, ओके, कंट्रोल एंड यहाँ पे आपके पास आ जाएगा अल्ट। नेक्स्ट है हमारे पास which type of device is the computer monitor, तो बेसिक से क्वेश्चन है। नेक्स्ट है हमारे पास which of key is not on the number keypad, तो कौन सी की जो है नंबर कीपैड के ऊपर जो है वो आपके पास प्रेजेंट नहीं होती है। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो कंट्रोल, ओके, ये वहाँ पे नहीं होगा। The primary output device for a computer is, तो प्राइमरी आउटपुट डिवाइस कौन सी है हमारे पास? तो बेसिक सा क्वेश्चन है video monitor. Dash dash provide the means to move the pointer on the screen and give information to the computer by clicking its button. तो कहाँ से आपके पास ये आएगा? माउस, ओके। एंड नेक्स्ट हमारे पास सॉफ्ट कॉपी रेफर टू, तो सॉफ्ट कॉपी हार्ड कॉपी काफ़ी कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट को इनमें, तो हार्ड कॉपी जिसे हम टच कर सकते हैं एंड सॉफ्ट कॉपी बेसिकली जो हमारे पास pdf फाइल्स अवेलेबल होती है उनको हम कहते हैं, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास स्क्रीन आउटपुट इसे हम कहेंगे।
तो गाइज बेसिकली सारे बड़े इजी क्वेश्चंस हैं, तो इस वीडियो में हम इतना ही क्वेश्चन को स्टडी करेंगे एंड इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो ऐसा मत सोचिए कि आपको इसकी पीडीएफ नहीं मिलेगी, इसकी पीडीएफ भी आपको, अ, मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक आपको अवेलेबल करवा दिया है, आप लिंक के ऊपर जाइए, वहाँ पे क्लिक कीजिए एंड डायरेक्टली आप साइट के ऊपर चले जाएंगे। ओके, तो जैसे आप हमारी ऑफिशियल website HP exam hub dot in के ऊपर जाएंगे तो डायरेक्टली वो पेज ओपन हो जाएगा। वीडियो वन करके फर्स्ट जो पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो टू करके आप सेकंड पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं एंड जैसे ही आप वीडियो थ्री के ऊपर जाएंगे तो इसके नीचे हमने लिखा हुआ है कि click here for download PDF file, तो डायरेक्टली आप वहाँ से इन पीडीएफ फाइल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी एंड अगर आप चाहते हैं कि इसका जो थर्ड पार्ट है वो भी आपको प्रोवाइड करवाया जाए, सो अगर आप चाहते हैं कि आपको इसका थर्ड पार्ट भी प्रोवाइड करवाया जाए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day. Hello.